एक समय की बात है, देश के पहाड़ी इलाकों में बसे एक हलचल भरे गाँव में माया नाम की एक छोटी लड़की रहती थी। माया अपनी असीम जिज्ञासा और सभी छोटे बड़े जीवों से अपने प्रेम के लिए दूर दूर तक जानी जाती थी। एक ठंडी शरद ऋतु के दिन, जब वह अपने घर के पास जंगल में घूम रही थी, माया एक छिपे हुए खुले मैदान पर पहुँची, जो हर आकार और प्रकार के मशरूम से भरा हुआ था। लेकिन जो चीज उसकी आँखों को सबसे ज्यादा भा गई, वो थी एक छोटी परी जो एक मशरूम के ऊपर बैठी थी, उसकी पंख धूप में चमक रहे थे। परियों का नाम लिली था, जिसने एक शरारती मुस्कान के साथ माया का स्वागत किया और उसे मशरूमों के बीच जादुई छुपन छुपाई का खेल खेलने के लिए आमंत्रित किया। माया ने खुशी के साथ इस चुनौती को स्वीकार किया और बड़े बड़े मशरूम के बीच दौड़ने लगी, जबकि लिली एक से दूसरे मशरूम पर उड़ती हुई हंसती रही। जब सूरज डूबने लगा, माया और लिली वापस खुले मैदान में आ गए। उनके दिल उनके एक साथ बिताए गए रोमांचक समय से खुशी से भर गए थे। माया ने अपने नए दोस्त को धन्यवाद के साथ अलविदा कहा, ये जानते हुए कि उनका बंधन जीवन भर के लिए रहेगा। उस दिन के बाद से, जब भी माया को अपने जीवन में जादू की जरूरत महसूस होती, वो लिली से मिलने जादुई जंगल में जाती, उनके साझा किए गए दिलचस्प दोस्ती के लिए आभारी होती। और इसी तरह देश के पहाड़ी इलाकों में बसे हलचल भरे गाँव में जिज्ञासु लड़की और चंचल परी एक साथ अनगिनत रोमांच पर निकलते रहे। उनकी हँसी जंगल में सालों तक गूंजती रही।